हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल में आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को फाइव डी फूल जारू बनाने का तरीका बताने जा रहा हूं किस तरह से फाइव डी फूल जारू बनाया जाता है यह देखिए इस्टिल पाइप में किस तरह से यह लकड़ी है लिष ले ले लिजी के बाद लोग जितना हम बनाना चाहिए बना सकते हैं आज हम 70-70 gram में तब 6 separate में वेड करके पांचों को यह करके बनाएंगे तीन सु ग्राम में आज हम आपझ लोगों को बनाकर बताने बाला हूं किते हम इस तरह से वेड करें गें इसको सतर करेंगे या इसंबी को कि इससा हों कि इसको वेट कर लिए हैं इसको 70 ग्राम में अब इच्छवी ग्राश को इुष तरह से चजा लेंगे कि इससे सजाने के के बाद विश्मौने लिक wheat कि डालें और पिसी में नहीं भी डालेंगे पहते हित Q Kelly है शिसकि इसमें मात्रे बीस तरह से लवा गूं करके शोटी वालि इस त्रश में फितले मिकर शापाई कर रहे हैं अब इसको यह तार से इस तरह से पकड़ के तार मार लेंगें तार को अच्छे से मार लेना है तो कि तार खुले नहीं अगर देखिए इसी तरह से हम सत्र सत्र गाम में पांच को बनाएंगें और सब पांचों को तब बारी बारी से एके करके एट करके तब फुल जारू रेडी हो जाएगा इसी तरह से देखिए हम यह गोड़ी कर लिया है देखिए हम इस तरह से चार गोड़ी कर लिये हैं और एक आउर रेडी करेंगें इसमें देखिए इसको इसी तरह से वेट कर लेगें सतर ग्राम में कि इसको सतर ग्राम वेट कर लिये हैं इस तरह से पकर लेंगे और तार लेंगे मार कर देखिए हम इसी तरह से सब रेड़ी कर लिए बारी बारी से पांचों रेड़ी होगी आहाँ अब इसमें रीवन लपेट के हैं पांचों को इकठा कर देंगे देखिए हम इसको ले लिए हैं इसमें इस तरह से रीवन फसा लेंगे इस तरह से रीवन फसा के और इस तरह से इसको लपेट लेंगे इस तरह से लपेटने के बाद इसमें रीवन नहीं लपेंगे और इसको यह केक करके यहां से एड़ करते चले जाएंगे इस तरह से एड़ करते चला जाएंगे और लपेटते चला जाएंगे अब इस तरह से तीन लपेट लिये हैं अभी चौथा लपेट रहे हैं इस तरह से लपेट रहे हैं इस तरह से आप लोग भी लपेट लिजेगा प्रभी विच मदविया मार दीजेगा अब यह देखिए पाच्मा है पाच्मा को भी इस तरह से हम असानी से इसी तरह से येट करके लपेट लिए करके विए असानी से नहीन येट लेंग येट से लिए येट से छिए बार दिरे अधनी पर दोब पर दोग्ट प्रोड़ी हुआ है बिच बिच में एक एक सिक्की उठा लेंगें और इसको फसा देंगें, तो लुकिंग आ जाएगा, देखें, इस तरह से हम इतना लपेट लिए हैं, थोड़ा और लपेट लेंगें, इसको इसको इस तरह से फसा लेंगें, इसको इहां से तोड़ लेंगें, अब इसको कटिंग कर देंगें, अब इसको हम इस्टिल पाइप में पहना लेंगे, इस तरह से इस्टिल पाइप को पकर लेंगे, इस तरह से पकर लेंगे, और इसको इस तरह से असानी से पहना लेंगे, कि इसको इस पर ठोक लेंगे इस तरह से पहिना लिया है और इस पर कुपी इस तरह से पहिना लेंगे कि इस तरह से कुपी चढ़ा दिया है अब इसके पीछे ने लकडी डाल देंगे कि अचा सकत दो कि इस तरह से लक्री सभी में बुका लेंगे कि इस तरह से पिचे कुपी पना लेंगे कि देखे यह जारो बनके रेडी हो गया है और आगे पिछे कील मार देंगे कि देखे जारो बनके रेडी हो गया है इस्टी पाइप में यह सारे तीन स्टी इसक्राम में बनाया गया है अब हुआ हुआ है झाल झाल